प्यारे बच्चो अभी हम किसी संक्या के वर्ग निकालने के तरीकों पर बात कर रहे थे अब हम बात करेंगे कि किसी संक्या का वर्गमूल कैसे निकाला जाता है वर्गमूल निकालने की दो विदियां गुरंखन विदी और भाग विदी इसे आपने पिछली कक्षाओं में सीखा है अब ही हम आपके सामने एक ऐसी विदी रखने जा रहे है जो बहुत आसानी से आपको वर्गमूल का परणाम देती है विदी हमरे पास छोटी संख्याओं हो तो हम संख्याओं को देख कर ही उसका वर्गमूल लिकाल सकते है उस तरीके के बारे में हम आपके सामने बात करना चाहरे है इस विदी को हम विलोकनम विदी के नाम से जानते है तो देखिए हम संख्याओं का वर्गमूल लिकालना चाहते है और जिस विदी के बारे में हम बात कर रहे हैं वो विलोकोनम विदी है आपकी पुस्तक में एक तालिका दी हुई है उस तालिका को हमने यहाँ पर दुबारा से बना लिया है ताकि इस पर आपके साथ विश्तार से थोड़ी बात कर ले इस तालिगा में आप देख रहे हैं कि हमने कुछ चीदे लिखी हुई है जैसे हमने लिखा है संख्या, संख्या का वर्ग और भीजांग संख्या हैं जो हमने यहाँ पर लिए हैं वो एक से लेके दस तक ही है करमशा लिखी हुई एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, नौ, दस अभी हमने कवल दस संख्या लिए हैं इसे ज़्यादा भी आप ले सकते हैं इन दस संख्याओं के वर्गों को फिर हमने यहाँ पर लिखा है जैसे आप देखिए एक कवर्ग एक, दो कवर्ग चार, तीन कवर्ग नौ और इसी तरह से आगे हम बढ़ते हैं और दस कवर्ग सौ लिखा है यह पूरी पंक्ती जो आप देख रहे हैं वो उपर लिखी हुई संख्याओं के वर्गों से संबंदित है वर्ग यहाँ दिये हुए है नीचे एक और पंक्ति आप देख रहे हैं इस पंक्ति में आप देख रहे हैं ये सारे बिजांक हैं ये जो आपको वर्व संख्या प्राप्त हुई है उनका बिजांक यहां लिखा हुआ है बिजांक निकलना आप जानते हैं जो संख्या दी हुई है उसको आप जोड़े और तब तक जोड़े जब एक अंक आपको प्राप्तना हो जाए तो आप बिजांकों के पर गौर से देखिए एक का बिजांक एक, चार का चार, नौ का नौ सोला में दो अंक है, एक और च्छे इन दोनों को हम जोड़ते हैं तो हमको साथ मिलता है तो सोला के बिजांक साथ कहलाता है पचीस में भी दो और पांच दो अंक है, इनको जोड़ने पर आपको साथ मिलेगा तो आप कहा सकते हैं कि संक्या पचीस का बिजांक साथ है 36 के बारे में सोचिए 36 में 3 और 6 दो उंख है इन्हें आप जोड़ेंगे तो आपको 9 मिलेगा तो आप कहा सकते हैं 36 का बीजांख 9 है 49 के बारे में सोचिए यहां 4 और 9 है आप जोड़ने पर देखेंगे कि आपको 13 मिल रहा है 13 में फिर से 2 उंख है एक और 3 इन दोनों को भी आपस में आप जोड़ दीजे तो आपको 4 मिलेगा तो आप कहा सकते हैं कि 49 का बीजांख 4 है 64 के बारे में देखें 64 में 6 और 4 है जोड़ने पर आपको 10 मिलेगा 10 में 1 और 6 है उनको भी आप जोड़िए तो 1 मिल रहा है 81 का बीजांख 9 है और 100 का बीजांख 1 है तो आप बीजांख को गौर से देखें तो आपको कुछ खास चीज नदर आएगी एक कुछ पैटर नदर आएगा आप देखें यहां पर आपको मिल रहा है 1, 4, 9, 7 फिर यही संख्यां रिपीट हो रही है देखें, 7, 9, 4, 1 तो यहां से लेकि यहां तक आप देख रहे हैं कि 1, 4, 9, 7 7, 9, 4, 1 और फिर यह 9 और 1 रिपीट हुआ है तो आप देख रहे हैं कि अगर किसी पूर्ण वर्ग संख्या का बीजांख निकालते हैं अला कि एक्जांपल हमारा बहुत छोटा सा है लेकिन इसके अलावा किसी और भी वर्ग संख्या में आप बीजांख निकालके देखें तो आपको यही परणाम मिलेगा तो आप यह कह सकते हैं कि कोई भी यदि संख्या पूर्ण वर्ग संख्या है तो उसके भी जांग जा है वो एक छार साथ और नो ही हो सकते हैं यह दिए उनका भी जांग कि इनके लावा कोई और रंक या कोई और संख्या मिलती है एक से लेके नो तक के बीच में तब आप कहेंगे कि कि वो संख्या पूर्ण वर्ग नहीं होसकती इसे आप जाच करकी भी देख सकते हैं वैसे ही एक पैटर्न आपको यहां पर भी दिखाए पड़ेगा आप देखिए जितनी हमें वर्व संख्याएं मिली हैं उन सब की इकाई पर जरग गौर करें आप ध्यान दे आपको पता चलेगा कि यहां इकाई में एक, चार, नौ है यहां छे है, यहां पाँच है फिर से यहां छे आया, नौ आया, चार और एक आया और शुन्य आया अगर इन सब को इकठा करें तो आपको मिलेगा कि यह जितने बें वर्ग संख्या हैं आपने उधारन के तोर पर ली है इन सब के इकाई काउंक या तो शुन्य है या एक है या चार या पांच या छे या नौ है तो इस आधार पर आप यह कह सकते हैं कि यदि किसी संख्या की इकाई में शुन्य एक चार पांच छे नौ हो तो वह संख्या पूर्ण वर्ग हो सकती है हम यह नहीं करें होगी ही ऐसा हम नहीं कह रहे हैं ऐसी एनेक संख्या है हमारे पास जिनकी इकाई में यह अंक हमें मिलेंगे लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि वो संक्या पूर्ण वर्ग संक्या हो लेकिन हम ये कह रहे हैं ये दिकिती संक्या के इकाई में शुन एक चार पांच छे नो हो तो वह संक्या पूर्ण वर्ग संक्या हो सकती है इस कथन को आप दूसरी तरह से भी कह सकते हैं कोई भी पूर्ण वर्ग संक्या आप लें तो उसकी इकाई में इन में से कोई एक अंक जरूर मौजूद होगा इसको उल्टे ढंक से आप कह सकते हैं आप देखी हैं पर पूरी शुने से लेके नौ तक के जो अंकों के श्रिंखला है उसमें कुछ चीदे नहीं है जैसे शुने है एक है दो तीन नहीं है फिर चार पांच छे है साथ आठ नहीं है फिर नौ है तो आप ये कह सकते हैं कि यदि किसी संक्या की इकाई में दो तीन साथ आठ मौजूद है तो पक्के तोर पर आप कह सकते हैं कि वह संक्या पूर्ण वर्ग संक्या नहीं होगी मैं फिर से रेपीट करता हूँ इस बात को यदि किसी संख्या की इकाई में दो, तीन, साथ या आठ हो तो आप दावे के साथ कह सकते हैं कि वह संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हो सकती चलिए अब इस तालीका को हम फिर से दूतरे दिश्टी से देखते हैं और एक अठा करते हैं हम संबंद बनाते हैं कि जो वर्ग संख्या की इकाई है वर्ग मुल्ग संख्या की इकाई के बीच क्या संबंद है तो वर्ग संख्या की इकाई को हम अगर यहां पर ध्धान से देखे तो हमें इहां पर ये संख्याएं मिलती है शुन्य एक चार पांच छे और नौ किसी पूर्ण वर्ग संख्या की इकाई में ये संख्याएं हो सकती है अब इनके वर्ग मुल के बारे में देखिए इदि किसी पूर्ण वर्ग संख्या की इकाई में शुन्य है तो उसके वर्ग मूल की इकाई में क्या था अब देख रहे हैं आपर 100 है वर्ग मूल में 10 है तो अगर वर्ग संक्या की इकाई में शुन्न है तो वर्ग मूल संक्या की इकाई में भी शुन्न होगा तो आप इसे लिख सकते हैं आप देखिए यहां पर वर्ग संख्या एक है वर्ग मुल संख्या भी इकाई में एक है यहां पर आप देखिए वर्ग संख्या की इकाई में एक है लेकिन वर्ग मुल संख्या की इकाई में नौ है तो हम यह कह सकते हैं यदि किसे संख्या के इकाई में एक है तो उसके से लिए संख्याृष्स माशधा हुए , साथ दोविक यहां हो ड संक्याृष्स होगी वर्ग्मॉल्ध कोई एक संक्या होगी वर्गमॉलwydd में इकाई में चार है ind vinegar मैं या तो 2 होगा या नहीं आठ होगा अब 5 के बारे में गोष्यों करिये आप देखर हैं कि वर्गमूल एक जगह पर आया है वर्ग संक्या में 25 में आया हुआ और उसके वर्गमूल ने भी 5 है । ratio canli वर्ग मूल संख्या की इकाई में भी पांच ही होगा छे को देखिए छे भी दो जग आपको दिखाए पड़ रहा है चार का वर्ग सोला यहां इकाई में छे है और छे का वर्ग संख्या की इकाई में छे है यदि वर्ग संख्या की इकाई में छे है तो हम यहां लिखें यदि किसी वर्ग संख्या की इकाई में छे है तो वर्ग मूल की संख्या की इकाई में या तो चार होगा या छे होगा नो के बारे में देखें नो भी दो जगा आपको दिखाए पड़ रहा है यहां पर एक जगा नो है और यहां भी उन्चास में नो इकाई में है तो अब देखें यहां जब नो है तो इसके वर्ग मूल की संक्या में इकाई में तीन हो सकता है या साथ हो सकता है तो आपके सामने एक तालिका है मिली ये आपको विकल्ब देते हैं कि ये वर्ग संख्या की इकाई में ये अंक मौझूद हैं संख्या मौझूद हैं तो उनके वर्ग मौल की इकाईों में ये सारी चीज़े मौझूद होंगी अब इनका उप्योग करके हम किसे संख्या का वर्ग मुल निकालते हैं विलोक्राम विदी से एक चीदे हाँ पर हम और जोड़ना चाहेंगे यदि किसी वर्ग में वर्ग वाली संख्या में जितने अंख होते हैं जैसा माल लिजे एक या दो अंख है तो इनका वर्ग मुल आप देखिए यहां पर नौ भी आप चाहें तो लिख सकते हैं चार भी लिख सकते हैं और एक भी लिख सकते हैं और भी इनके बीच में कई सारी संख्या आएंगी इसका वर्ग मुल एक है इसका वर्ग मुल दो है इसका वर्गमूल तीन है इसका वर्गमूल चार है इसका वर्गमूल नो है जैसे ही आप सौ में जाते हैं तो इसका वर्गमूल हमें मिलता है दस के बराबर तो यहाँ से परणाम हम निकाल सकते हैं कि पूर्ण वर्ग संered में संध्याओं जितने जोडे होते हैं अब चुए यहाँ पर हकेली संक्या है तो यहाँ पर भी हमको वर्ग मूल एक अंका मिलेगा लेकिन जैसे तीन अंक हुए पूर्ण वर्ग संध्या में जोड़े इस तरह के बन सकते हैं उनके आदे संख्याएं वर्गमूल में होती हैं यह हमको प्रणाम मिलता है यदि किसी संख्या में चार पद है एकाई दहरी सेकड़ा हजार तो इनके वर्गमूल में हमको किवल दो पद ही मिलेंगे और यदि पांश हो जाते हैं पांस संख्या होती हैं तो आप देखिए गाई एक जोड़ा दूसरा जोड़ा और एक अकेली संख्या तो यहाँ पर हमको वर्गमूल में तीन संख्याओं तीन उनको वाली संख्या मिलेगी तो ये एक और परणाम है जिसे हमें ध्यान में रखना होगा और इन सब के आधार पर हमें कोशिश करते हैं कि हम किसी संख्या का वर्गमूल निकाल सके चलिए एक संख्या है हमारे पास 6889 इसका हम वर्गमूल निकालना चाहते हैं तो सबसे पहली बात तो हम ये देखें कि कितने जोड़े बनते हैं तो आप देख रहे हैं कि ये जो इकाई और दहाई की संख्या हैं उनका एक जोड़ा बनेगा और सैकड़े और हजार की संख्याओं का एक जोड़ा बनेगा यानि इसका जब हम वर्गमुल प्राप्त करेंगे तो हमकों दो अंक मिलेंगे यानि इसकी जो वर्गमुल संक्या होगी वो दो अंकों वाली होगी ये पता चलता है इस जोड़े के आधार पर हम ये देखेंगे कि जो वर्गमूल वाली संक्या है उसकी इकाई में क्या हो सकता है और इस जोड़े के आधार पर हम तरह करेंगे कि वर्गमूल मिलने वाली संक्या के दहाई में क्या हो सकता है अभी इस तालिका में जो हम इस प्रणाम पर पहुंचे थे उसके आधार पर देखिए इस संख्या की इकाई में नौ है तो इसके वर्गमूल वाली संख्या में क्या हो सकता है ये देखिया आप देख रहे हैं हापर अगर किसी वर्ग संख्या की एकाई में नौ है तो इसके वर्ग मुल वाली संख्या में या तो तीन होगा या साथ होगा तो हमारे पास दो संभावना है कि अगर हमें दो संख्याओं वाली वर्ग मुल संख्या मिल रही है तो उसकी एकाई में या तो तीन हो सकता है या उसकी एकाई में साथ हो सकता है अब आप देखिए इसके अधार पे तो हमने एकाई की संख्या का अनुमान लगा लिया अब हम इस 68 को देखते हैं जो बाही तरफ का जोड़ा है और 68 के बारे में आप देखें कौन सी संख्या के नजदीक है आप देख रहें कि पूर्ण वर्ग संख्याओं में 64 और 81 इनके बीच में 68 आता है इसका मतलब यह है कि इस संख्या का वर्ग मूल या तो आठ होगा या नौ होगा दाहाई के अंख में तो हम मान के चलते हैं कि इसके संख्याओं या तो आठ है या नौ है तो अगर हम यह देखें कि आठ का वर्ग मूल 64 है और 9 का वर्ग मूल 81 है तो हमें लगता है कि जो 81 है वो आठ से अधिक दूर है बनिजबत 64 के यानि आठ सट चौसर्ट के पास की संख्या है तो हम अनौन लगा सकते हैं कि इसका जो वर्ग मूल है वो आठ ही हो सकता है नौ यदि हम ले तो हमें एक बड़ी संख्या मिलेगी जो इससे अधिक हो सकती है तो इस divine fanema के अधार पर हम ये कह सकते हैं कि 68 का पूरी संक्या का जो वर्गमल होगा उसकी दहाई में 8 के होने के संभावना अधिक है याने हमने 1 आई में मान लिया था कि 3 ये साथ हो सकता है और दहाई के लिए हमने माना कि वह 8 हो सकता है यानि कि वो संख्या जो वर्ग मुल होगी वो या तो 83 होगी या 87 होगी अब हम देखें कि इनके बीच की जो संख्या है 83 और 87 की बीच की जो 85 है 85 का वर्ग निकालना आपके लिए बहुत आसान है आपको एक तरीका याद होगा कि हम इसका वर्ग करते हैं इस संख्या मैं से एक ज़्यादा का गुणा करते हैं आच में हम नौ का गुणा करें, तो हमें मिले का 72 इस करत हुआ कि 85 का वर्ग 7,225 है अब 7,225 और इस संख्या के तुल्म हम करें कि ये कहां पर ठैरता है 7,225 का वर्ग है और संख्या 6,889 का वर्ग है इसका मतलब आप देखने के 6,889 संक्या जो है वो 7,225 से छोटी है इसका मतलब इसका वर्गमूल इस संक्या का वर्गमूल से छोटा होगा यानि इस संक्या का वर्गमूल 85 से छोटा होगा और 85 से छोटी संक्या हमारे पास 83 है तो हम क्या सकते हैं कि 6889 का वर्गमूल तरासी हो सकता है अब आप गड़ना करके देखें क्या तरासी इसका वर्गमूल है यह आप हल करें और पाएंगे कि तरासी इसका वर्गमूल है आप चाहें तो इसका हल करके देख सकते हैं